नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आप ही के यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, अगर आपकी गाड़ी डीजल कार है और 10 साल की एज हो चुकी है उसकी, तो उसमें फिर आपको वो गाड़ी सड़क पर चलाना अलाउ नहीं रहेगा। जिस तरीके से डीजल कारों की जो लाइफ है वो 10 साल से ज़्यादा नहीं होती और पेट्रोल कार की जो लाइफ है वो 15 साल से ज़्यादा की नहीं होती। तो ऐसे में आपको गाड़ी को क्या करना पड़ता है, मजबूरी में चाहे आपकी गाड़ी अच्छी कंडीशन में भी हो, फिर भी आपको उसको या तो कटवाना पड़ता है या फिर उसको किसी दूसरे ऐसे राज्य में बेचना पड़ता है जहाँ उसकी फिटनेस और आगे बढ़ करके और चलाया जा सके। हालाँकि दिल्ली की अगर हम बात करें तो दिल्ली में 10 साल से ज़्यादा ऊपर की जो भी एज की गाड़ियाँ हैं, डीजल कारें, उन पे पूरी तरीके से सुप्रीम कोर्ट ने और एनजीटी ने रोक लगा दी है, वो बिल्कुल भी गाड़ी नहीं चलाई जा सकती। आज के टाइम पे अगर हम देखें तो 3 लाख के लगभग डीजल गाड़ी गाड़ियाँ हैं दिल्ली में। दिल्ली सरकार की एक फैसिलिटी चलाई जा रही है जिसमें क्या है कि आप अपनी पुरानी गाड़ी को जो एक्सपायर हो चुकी है डीजल कार, उसको आप इलेक्ट्रिक में कन्वर्ट करा सकते हैं। साथ ही साथ इस पर दिल्ली सरकार सब्सिडी भी देगी। तो दोस्तों इसी के बारे में आज विस्तार से हम जानेंगे इस वीडियो में। तो दोस्तों शुरू करने से पहले कहना चाहूंगा, चैनल सब्सक्राइब ना किया हो तो प्लीज कर लीजिएगा, क्योंकि इसी तरीके की इंफॉर्मेटिव वीडियोस मैं टाइम टू टाइम आपके इस चैनल पर लेकर के आता रहता हूं। और दोस्तों वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा और बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो चलिए दोस्तों शुरू कर लेते हैं। तो इसमें क्या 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 एक चीज मैं आपको बताना चाहूंगा कि दिल्ली सरकार ने किस तरीके का ये नया जो बिल पास किया है और साथ ही साथ क्या-क्या इसमें टर्म्स एंड कंडीशन होने वाली है, जिस तरीके से आ, मतलब क्या इसकी रेंज रहेगी बैटरी लगाने के बाद और क्या इसका कॉस्टिंग आ जाएगा, किस तरीके से इसको installation कराना है, कहाँ से अप्रूवल होगा, ये तमाम तरह की जानकारी आज हम इस वीडियो के माध्यम से लेंगे। जो आपकी स्क्रैप हो चुकी, कबाड़ हो चुकी डीजल कार में या पेट्रोल कार में आप जो है इलेक्ट्रिक में कन्वर्ट कराना चाहते हो तो उसके बड़े बड़े काम की आएगी ये बात आपके लिए। तो इसी के बारे में बात करते हैं और आगे चलते हैं। तो दोस्तों दिल्ली सरकार ने अब एक ऑप्शन खोल दिया है कि आपकी जो स्क्रैप हो चुकी गाड़ी है उसमें आप इलेक्ट्रिक में उसको कन्वर्ट करा सकते हैं और उसी नंबर के साथ जो आपका नंबर है गाड़ी का, उसी के नंबर के साथ उस गाड़ी को आप आगे चला सकते हैं, आगे उसको कैरी ऑन कर सकते हैं। इस पर सरकार सब्सिडी भी दे रही है क्योंकि 5 से 6 लाख रुपए को का लगभग जो है कॉस्टिंग आ जाता है पुरानी गाड़ी में ईवी कन्वर्ट कराने में। तो 5 से 6 लाख देखा जाए तो एक नई गाड़ी की कीमत होती है, एक नई गाड़ी की वैल्यू हो जाती है, तो लोग बाग इसलिए हिचकते हैं। और मेरा पर्सनली भी ये मानना है कि 5 से 6 लाख रुपए कहीं ना कहीं एक ज़्यादा है, एक एक एक्सपेंसिव रकम है, एक एक्सपेंसिव अमाउंट है कि किसी भी पुरानी गाड़ी पे, किसी भी 10 साल पुरानी डीजल कार हो या 15 साल पुरानी पेट्रोल कार हो, उसको ईवी में अगर कन्वर्ट कराया जाए तो उस पर सरकार सब्सिडी भी दे रही है जो दिल्ली सरकार है, पर सब्सिडी उन्होंने ये क्लियर नहीं करी है कि कितनी दी जा रही है। तो ये सब्सिडी सरकार ने कंफर्म जरूर किया है कि हम सब्सिडी देंगे, बट इसमें इसके लिए जो प्लान आएगा अभी जल्दी ही 1 से 1.5 महीने में या 15 दिन के अंदर एक प्लान जरूर आने वाला है दिल्ली सरकार की तरफ से, जिसमें बताया जाएगा कि आप अगर पुरानी गाड़ी को कन्वर्ट करते हैं तो उसमें कितनी सब्सिडी सरकार की ओर से मिल जाएगी। साथ ही साथ बात कर लेते हैं कि जैसे कि <clears throat> फ्यूल कार को इलेक्ट्रिक कार में कन्वर्ट करने से जुड़ी ज़्यादातर कंपनियाँ हैदराबाद में, जिसमें ई ट्रियो है, नॉर्थवे मोटर्स है, ये दोनों कंपनियाँ किसी भी पेट्रोल या डीजल कार को इलेक्ट्रिक में कन्वर्ट करती है। जैसे कि WagonR, Alto, Dzire, i ten, Spark या दूसरी कोई भी पेट्रोल या डीजल कार को आप इलेक्ट्रिक में कन्वर्ट करा सकते हैं इन कंपनियों के द्वारा। तो अगर इन कंपनियों की डिटेल आपको चाहिए तो नॉर्थवे मोटर की भी वेबसाइट है और साथ ही ट्रियो मोटर्स की भी वेबसाइट है, आप इस पर विजिट करके सारी जानकारियाँ ले सकते हैं। और आगे चलते हैं। इन कारों में इस्तेमाल होने वाली जो किट होती है वो लगभग जो है एक जैसी होती है। हालाँकि रेंज और पावर बढ़ाने के लिए बैटरी और मोटर में डिफरेंस आता है। इनका जो बैटरी पैक है वो भी डिफरेंट टाइप का बैटरी पैक है और जो बैटरी पैक है वो आपको कभी भी बूट स्पेस आपका घेरेगा नहीं। वो आपकी गाड़ी की जो चेसिस होती है, गाड़ी का जो पैनल होता है, नीचे का जो फ्लोर है, उसी में फिट की जाएँगी गाड़ी जो बैटरीज होंगी। तो बैटरी के लिए आपको बूट स्पेस की टेंशन नहीं लेनी है। तो जैसे cng में बूट स्पेस घेरा जाता है वो स्पेस आपका बचेगा। इसके लिए जो मेनली इक्विपमेंट है जो मैं पुरानी वीडियोस में बता चुका कि मोटर, कंट्रोलर और बैटरी, तीन मेन इक्विपमेंट होते हैं। तो ये तीनों का जो होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है किसी भी गाड़ी को इलेक्ट्रिक में कन्वर्ट करने के लिए। तो इसमें क्या होगा कि आपकी पुरानी गाड़ी के डीजल या पेट्रोल इंजन को निकाल के अलग कर दिया जाएगा और सारा जो भी इक्विपमेंट, जो भी वायरिंग होगी आपकी गाड़ी में, जो भी वायरिंग होगी वो सब बोनेट के अंदर ही होगी। तो आगे चलते हैं। जैसे करीब 20 किलोवाट की इलेक्ट्रिक मोटर और 12 किलोवाट की लिथियम आयन बैटरी का खर्च करीब 4 लाख रुपए तक होता है। इसी तरह यदि 22 किलोवाट की बैटरी होगी तो तब इसका खर्च करीब 5 लाख रुपए तक आ जाता है। किलोवाट के ऊपर, बैटरी की किलोवाट के ऊपर और मोटर की कैपेसिटी के ऊपर डिपेंड करता है कि इसकी जो कीमत होगी वो कितनी होगी। क्योंकि ये जो ज़्यादा, जितना ज़्यादा किलोवाट, जितना ज़्यादा बैटरी का कैपेसिटी होगा, उतनी ज़्यादा लंबी दूरी आप तय कर सकेंगे आपकी इलेक्ट्रिक कार से। तो कार की रेंज इस बात पर डिपेंड करती है, जैसा कि मैंने आपको बताया कि आप उसमें कितने पावर की बैटरी लगाई जा रही है। जैसे कि 12 किलोवाट की लिथियम आयन बैटरी अगर लगाई गई है तो ये फुल चार्ज होने पर आपको लगभग 70 किलोमीटर की रेंज देती है। इसी तरीके से 22 किलोवाट की लिथियम आयन बैटरी लगाई गई तो आपको 150 किलोमीटर तक की रेंज देती है आपकी कोई भी कार। और साथ ही साथ चलाने पे भी डिपेंड करता है कि आप कितनी स्पीड में उसको चला रहे हैं, कितनी रेंज में चला रहे हैं। हालाँकि रेंज कम या ज़्यादा होने पे मोटर का भी रोल रहता है कि मोटर कितना पावर कंज्यूम कर रही है। तो इसमें कंपनी का कहना है कि अगर आप अपनी कोई भी पुरानी गाड़ी लेकर के आते हैं, कंपनी के पास, कंपनी को देते हैं और उसको ईवी में कन्वर्ट कराना चाहते हैं, तो इसके लिए सारी डॉक्यूमेंटेशन, सारा आरटीओ से पासिंग कंपनी करा के देती है। और तो और जो इसमें टाइमिंग लगता है, यानी कि ईवी में जो कन्वर्ट करने का उनको टाइमिंग लगता है वो 7 दिन मांगते हैं, 7 डेज लगभग 7 डेज का टाइमिंग वो मांगते हैं। उसमें यह है कि ज़्यादा 1-2 दिन आगे पीछे भी हो सकता है और जल्दी भी आपको गाड़ी की डिलीवरी फिट करने के बाद, ये ईवी लगाने के बाद आपको गाड़ी डिलीवर कर दी जाती है आपके घर पे। अब हम बात कर लेते हैं कॉस्टिंग की, कि पेट्रोल से ईवी करवाने में ईवी के अंदर और पेट्रोल में कितना डिफरेंस आ जाएगा पैसे का। जो बारीकी से आप समझिएगा, बड़े ध्यान से समझिएगा, ताकि आपको ये पता चल सके कि गाड़ी को एक्चुअल में कन्वर्ट कराना चाहिए या नहीं कराना चाहिए, वर्थ है या नहीं है, ये हम समझ लेते हैं अभी। फॉर एग्जाम्पल अगर आप अपनी पेट्रोल या डीजल कार को इलेक्ट्रिक में कन्वर्ट करते हैं तो पाँच लाख रुपए उसके लिए लगभग खर्च करने पड़ते हैं, जिसके बाद ये पिछहत्तर से डेढ़ सौ किलोमीटर तक की रेंज देती है। तब जाकर के आप चार साल आठ महीने, लगभग चार साल आठ महीने, इसको मोटा मोटा आप पाँच साल मान लीजिए, पाँच साल में आपकी गाड़ी की जो जो कॉस्टिंग है, यानी कि वही पाँच लाख रुपए जो कॉस्टिंग है वो रिकवर हो पाएगी अगर आप इसको मतलब पूरी रेंज के साथ चलाते हैं। जैसे कि मान लेते हैं आप कार को जो है पचास किलोमीटर डेली चलाते हैं, जिसमें और इलेक्ट्रिक कार को फुल चार्ज होने में छः से सात यूनिट बिजली अगर खर्च होती है। एक मैं आपको मोटा मोटा एक एग्जांपल दे रहा हूँ कि छः से सात यूनिट अगर बिजली खर्च हो रही है किसी भी इलेक्ट्रिक कार को चार्ज करने के लिए और रोजाना पचास किलोमीटर आप डिस्टेंस ट्रेवल करते हैं, तो ऐसे में यदि एक यूनिट की जो इलेक्ट्रिसिटी है उसका एक यूनिट का जो प्राइस है वो आठ रुपये है, मोटा मोटा मान लेते हैं, तो सिंगल चार्ज में छप्पन रुपये खर्च होंगे। एक बार चार्ज करने पर लगभग छप्पन रुपये का खर्चा आएगा आपकी गाड़ी को। यानी छप्पन रुपये खर्च में ईवी पचहत्तर किलोमीटर की रेंज अगर देती है, फॉर एग्जांपल पचहत्तर किलोमीटर वाली किट आपने लगवा रखी है जो कि बारह किलोवाट की बैटरी के साथ आती है, तो छप्पन रुपये में आपको पिछहत्तर किलोमीटर का जो सफ़र वो आपको तय करा है। यानी दो दिन की चार्जिंग में अगर आप कार को तीन दिन आसानी से चला पाएंगे। दो दिन की कार में मतलब दो दिन चार्जिंग करी, पचास किलोमीटर आप डेली चल रहे हैं, तो ऐसे कंडीशन में आप उसको तीन दिन तो लगभग चला ही लेंगे। ये हुई, यानी महीने भर में कार बीस बार ही चार्ज आपको करनी पड़ेगी अगर आप पचास किलोमीटर डेली चल रहे हैं तो। तो उसमें क्या हुआ कि सात यूनिट, जिसका खर्च सात यूनिट है, तो बीस दिन अगर आपने चार्ज करी तो इसका एक सौ चालीस यूनिट आता है। अब एक सौ चालीस यूनिट को अगर आप आठ रुपये प्रति यूनिट से जो है मल्टीप्लाई कर देते हैं तो ये आपका खर्च आता है ग्यारह सौ बीस रुपये एक महीने का। जी हाँ, ग्यारह सौ बीस रुपये एक महीने का, इतना cng का भी नहीं आएगा आपका। अगर आप पचास किलोमीटर cng से भी चलते हैं तो वो भी ज़्यादा ही इससे पड़ेगा आपको डेली में। तो इस तरीके से अगर हम साल भर की हम बात करें तो बारह महीने का खर्च ग्यारह सौ बीस रुपये एक महीने का आया, तो उस तरीके से तेरह हज़ार चार सौ चालीस रुपये आपका बनता है एक साल का खर्चा एक इलेक्ट्रिक ईवी को रखने का और उसको चार्ज करने का और उसको यूज़ करने का। तो इस तरीके से अब एक लीटर पेट्रोल की हम बात कर लेते हैं, उससे तुलना कर लेते हैं। एक लीटर पेट्रोल में अगर हम मोटा मोटा मान के चले कि पंद्रह किलोमीटर पर लीटर का एवरेज देती ही आपकी गाड़ी, या एक लीटर डीजल में पंद्रह का एवरेज या सोलह का एवरेज निकालती थी आपकी गाड़ी, अगर पुरानी गाड़ी हो जाती तो थोड़ा कम ही माइलेज देती है। और दिल्ली में नॉर्मली माना जाए तो एक सौ एक रुपये लीटर पेट्रोल है, एक सौ एक, एक सौ बीस, दो ऐसे ही चल रहा है, ऊपर नीचे चल रहा है, थोड़ा सा फ्लक्चुएशन हो रहा है, एक सौ तीन भी पहुंच गया था। तो ऐसे में पचास किलोमीटर चलने के लिए अगर आपका जो पेट्रोल है तीन पॉइंट थ्री थ्री किलोमीटर लीटर लग रहा है, पचास किलोमीटर गाड़ी चलाने के लिए साढ़े तीन लीटर के लगभग अगर पेट्रोल लग रहा है आपका, यानी कि साढ़े तीन सौ छत्तीस रुपये का पेट्रोल आपका पचास किलोमीटर चलाने में लगता है। तो इस हिसाब से एक महीने में तीस दिन होते हैं और तीन सौ छत्तीस रुपये यानी कि दस हज़ार नब्बे रुपये आपने पेट्रोल में खर्च कर दी एक महीने में। और एक साल की हम बात करें तो एक लाख इक्कीस हज़ार अठहत्तर रुपये आपका आ जाता है। इस तरीके से ई कार से पेट्रोल की तुलना में सालाना एक हज़ार एक हज़ार एक लाख इक्कीस हज़ार अठहत्तर रुपये, अगर इसमें से माइनस कर दें हम तेरह हज़ार चार सौ चालीस रुपये, तो आप एक साल में एक लाख सात हज़ार रुपये बचा पाएंगे। जिस तरीके से अगर हम मोटा मोटा देखें तो चार से साढ़े चार साल में आपकी जो पाँच लाख रुपए की कॉस्टिंग है वो पूरी तरीके से फ्री हो जाएगी। तो इस तरीके से हमने ये देखा कि इलेक्ट्रिक कार लगभग चौहत्तर पचहत्तर पैसे में एक किलोमीटर चल जाती है। पेट्रोल या डीजल कार को इलेक्ट्रिक कार बनाने वाली जो कंपनीज हैं, ये आपकी जो इलेक्ट्रिक किट्स हैं उस पर भी पाँच साल की वारंटी दे रही है, यानी कि बैटरी पे, कंट्रोलर पे और साथ ही साथ मोटर पे भी पाँच साल की आपको कंप्लीट वारंटी देती है। यानी कार में होने वाली किट पे आपको पाँच साल तक कुछ भी खर्चा नहीं करना पड़ेगा। जो भी उसमें कोई फॉल्ट आता है, कोई प्रॉब्लम आती है, तो वो खर्चा जो है कंपनी बेयर करेगी, कंपनी वो करेगी। हालांकि रूटीन सर्विस तो आपको उसकी करानी पड़ेगी। देखा जाए तो इलेक्ट्रिक बाइक, इलेक्ट्रिक कार की सर्विसिंग जो होती है उसमें ज़्यादा कुछ भी नहीं होता, क्योंकि इंजन जैसा कोई पार्ट उसमें होता नहीं है जिसमें लुब्रिकेशन की ज़रूरत हो। मोटर होता है उसको थोड़ा बहुत ग्रीसिंग की ज़रूरत हो, ज़रूरत होती है, वो भी तब जब वो बहुत ज़्यादा चल जाती, कई एक डेढ़ लाख दो लाख किलोमीटर के बाद। तो इसमें दोस्तों देखा जाए तो अगर आपको बैटरी की बदलने की भी ज़रूरत पड़ती है तो आपको पाँच साल के बाद ही पड़ेगी, क्योंकि पाँच साल की तो फुल वारंटी कंपनी की तरफ से दी जा रही है। और ऐसे में क्या है कि अगर बैटरी ऐसा नहीं कि पाँच साल चलते ही एकदम ख़राब हो जाएगी, अगर हम अच्छे से ड्राइव करते हैं तो छः साल सात साल भी बैटरी काफ़ी अच्छे से तरीके से चल जाती है। और साथ ही साथ ये लोग वारंटी सर्टिफिकेट देंगे आपको बाकायदा, जिस पे आरटीओ की मंजूरी भी होगी, आरटीओ से अप्रूव्ड होंगी वो बैटरी, वो किट और जो बाकी कंपोनेंट्स होंगे। तो दोस्तों इसमें क्या है कि एक एक्सपेंसिव तो है, बट अगर दिल्ली सरकार की तरफ से इसमें एक से डेढ़ लाख रुपए की सब्सिडी मिल जाती है तो ये काफ़ी बेनिफिशियल हो जाएगी दोस्तों, काफ़ी अच्छी हो जाएगी। क्योंकि अगर सब्सिडी के बाद इसकी जो वैल्यू होगी पाँच लाख से चार लाख या तीन लाख पचहत्तर हज़ार के लगभग अगर हो जाती है, तो इतना अगर हम इन्वेस्ट करते हैं इलेक्ट्रिक बनाने के लिए कार को जिसकी रेंज जो है पचहत्तर से डेढ़ सौ किलोमीटर की होगी, तो ऐसे में मैं समझता हूँ कि अगर तीन लाख पचहत्तर हज़ार या पौने चार लाख के लगभग अगर हम किसी गाड़ी में इन्वेस्ट कर रहे हैं तो शायद ये कहीं ना कहीं जो लॉन्ग टर्म में अगर आप गाड़ी रखना चाहते हैं तो ये बेनिफिशियल आपके लिए होगा। बट शॉर्ट टर्म के लिए तो नहीं, क्योंकि इसकी जो कॉस्ट है ये चार लाख रुपए या पाँच लाख रुपए जो भी होने वाली है, सब्सिडी के बाद तो हालांकि कम हो जाएगी, तो ये जो कॉस्ट होगी ये इतनी जल्दी रिकवर नहीं होगी अगर आपका जो ड्यूरेशन है या आपकी जो रनिंग है वो बहुत ज़्यादा नहीं है। अगर और अगर अगर आपकी रनिंग सत्तर किलोमीटर पचहत्तर किलोमीटर होती है तो ये जल्दी और भी जल्दी रिकवर हो जाएगी।
तो दोस्तों आने वाले समय में श्योरली पेट्रोल के दाम तो आप समझो कि फिर से साठ आ जाएंगे, पैंसठ आ जाएंगे या पचपन पे आ जाएंगे, तो ये तो पॉसिबल नहीं है। सत्तर भी मुझे नहीं लगता कि पॉसिबल है कि आप फ्यूचर में, क्योंकि एक बार किसी चीज़ के अगर प्राइस हाइक हो गए तो इतनी जल्दी से वो इतने नीचे नहीं आते हैं कि बहुत ज़्यादा। अगर प्राइस जिस तरीके से मैं देख रहा हूँ कि अगर आने वाले समय में क्रूड ऑयल सस्ता भी होता है तो ऐसे में प्राइसिंग जो होगी अस्सी पिचासी रुपये या नब्बे रुपये के लगभग रहेगी। और साथ ही साथ cng के भी दिनों दिन दाम बढ़ते जा रहे हैं। cng भी अब दिल्ली में जो बावन रुपये के आसपास हो गई है और दूसरे स्टेट्स में कहीं कहीं तो नब्बे रुपये के आसपास भी cng बिक रही है। तो ऐसे में पेट्रोल क्या और cng क्या सब कुछ इक्वल ही हो गया है। तो बात चलती है इलेक्ट्रिक की। अब इलेक्ट्रिक पे ही दाव खेला जा सकता है या जो दो चार पैसे बचाने हैं वो इलेक्ट्रिक लेकर के ही बचाए जा सकते हैं। जिस तरीके से लोग इलेक्ट्रिक के पीछे बहुत भाग रहे हैं। अभी लेटेस्ट न्यूज़ ये भी आई थी कि दोस्तों की ये जो साल है दो हज़ार इक्कीस, इक्कीस, दो हज़ार इक्कीस में इलेक्ट्रिक व्हीकल की तरफ जो है या इलेक्ट्रिक व्हीकल की जो सेल है उसमें दो सौ सत्ताईस परसेंट का इजाफा हुआ है कंटिन्यूअसली। मतलब इससे पहले कभी भी इतना ज़्यादा इंक्रीमेंट नहीं हुआ, सेल्स ग्राफ इतना ज़्यादा ऊपर नहीं गया एक झटके से इलेक्ट्रिक के लिए। क्योंकि इसके पीछे एक तो रीज़न ये है कि लंबी दूरी की गाड़ियां बनाई जाने लगी, ब, ब, मतलब जो है बनाने लगे हैं कंपनीज, और साथ ही साथ रेंज अच्छी दे रहे हैं, साथ ही साथ जो है उसकी स्पीड भी अच्छी दे रहे हैं। मतलब जिस तरीके से हम बात करें ओला इलेक्ट्रिक स्कूटर और बाकी जो स्कूटर्स हैं उनकी अस्सी पिचासी सौ तक की टॉप स्पीड जा रही है, जो हमने कभी पहले कल्पना की थी कि यार कभी इतनी स्पीड इलेक्ट्रिक बाइक या इलेक्ट्रिक कार दे पाएगी, जैसे नेक्सॉन है टाटा की, काफ़ी अच्छी स्पीड है, इसकी भी टॉप स्पीड। तो ये टॉप स्पीड का इतना अच्छा होना, रेंज ज़्यादा लंबी मिलना, ये कहीं ना कहीं रीज़न है, लोगों का झुकाव है। और दूसरा पेट्रोल और जो है cng और डीजल, ये सभी चीज़ें लगातार बढ़ रही हैं, तो इसीलिए कहीं ना कहीं इसमें बहुत ज़्यादा तेज़ी से इंक्रीमेंट हुआ है, तेज़ी से ग्रोथ हासिल हुई। दो सौ सत्ताईस परसेंट काफ़ी होता है दोस्तों। तो दोस्तों कैसा लगा वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और अगर कोई कमेंट आपका कोई क्वेश्चन है, कोई संदेह है वीडियो से रिलेटेड, गाड़ी से रिलेटेड, तो आप जो है कमेंट बॉक्स में आप सभी का स्वागत है, आप पूछ सकते हैं। तो ये वीडियो यहीं तक दोस्तों, जल्दी मिलूंगा अगले वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ, किसी नई इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक अपना ख्याल रखें, सुरक्षित रहें और सुरक्षित चलें।